हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम हा अर्किटेक्ट मंदीप चौधरी और आप देख रहे हैं हाउस डॉक्टर्स चैनल को तो ही आज की वीडियो की और बढ़ते हैं आज का प्लॉट 15 वाइच 40 फिट का है और 600 स्क्वेर फिट का ये एरिया है अगर इसकी गज में बात करें तो ये 66 गज का ये प्लॉट है जो इसकी भागी की डिटेल्स हैं वो आपके सामने स्क्रीन पर आ रही होंगी आप एक बार वीडियो को पॉज करके उनको देख सकते हैं और दोस्तों अगर आप इस प्लान को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारी जब भी वीडियो आए नहीं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो आए दोस्तों वीडियो के और बढ़ते हैं अभी हम हमारे हाउस के अंदर एंट्री लेंगे और एंट्री लेते ही आप सामने पार्किंग एरिया में देख सकते हैं आपको अच्छी खासी पार्किंग मिल जाती है और आप इस पार्किंग में अपनी दो कार अराम से खड़ी आप कर सकते हैं और इसी के साथ दोस्तों आप इसका open space देख सकते हैं और उपर जो हमने ceiling की हैं आप ceiling design देख सकते हैं और आपको stair के नीचे shoe rack देखने को मिल जाता है अभी दोस्तों इससे आगे बढ़ेंगे तो आपको मिल जाता है हमारे गर का drawing room area जो की हमने ground floor पर दिया है और आपको इस drawing room के साथ OTS भी attach देखने को मिल जाएगा जो कि आप video में आ देख सकते हैं और इसी के साथ आपको attach toilet भी मिल जाता है कि हम पर इसना को शोरे की साथ OTS अभी चास्मीन आपको आपको जाएगा जो का बाल में आपको ओे आपको दो चाहे लिए गाईड़िश ृण झाल झाल अभी हम हमारे हाउस के फर्स्ट फ्लोर एरिया की तरफ चलेंगे आप देख सकते हैं स्टेर के लिए भी आपको अच्छा स्पेस देखने को मिल जाएगा और दोस्तो इससे आगे बढ़ते हुए तो आप सामने देख सकते हैं आपको हमारे हाउस का फर्स्ट फ्लोर देखने को मिल जाता है और फर्स्ट फ्लोर पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सोफा लगाया है और आप यहाँ पर डाइनिंग टेबल भी लगा सकते हैं आप इसके सीलिंग डिजाइन देख सकते हैं आप सामने की तरफ देख सकते हैं आपको एक टीवी यूनिट देखने को मिल जाएगा तो इससे आगे बढ़ते हुए आप हाउस की किचन देख सकते हैं इसके लिए हमने एक अच्छा स्पेस रखा है और दोस्तों आपको इस किचन के साइड में एक वाशिंग एरिया देखने को मिल जाएगा और इसके लिए भी एक आपको बहुत अच्छा स्पेस मिल जाता है अगर हम इससे आगे बढ़ेंगे तो हमारे हाउस के फ्रंट की तरफ आपको अटैच बालकनी भी देखने को मिल जाएगी जो कि आप आगे देख रहे हैं अगर हम इससे आगे बात करें तो आपको फर्स्ट फ्लोर पर एक बेडरूम भी देखने को मिल जाएगा और इस बेडरूम की वेंटिलेशन OTS से होगी और इसी के साथ आपको अटैच टॉलेट भी देखने को मिल जाता है कि आपको अगे जाता है इससे आगे बढ़ते हुए अभी हम आ चुके हैं हमारे हाउस के second floor area की तरफ यहाँ पर आपको family lounge area देखने को मिल जाएगा आप इसकी ceiling देख सकते हैं और दोस्तों आपको second floor पर दो bedroom देखने को मिल जाएगे अभी हम हमारे bedroom की तरफ चल रहे हैं आप यहाँ देख सकते हैं इस bedroom में आपको bed के साथ सामने tv unit देखने को मिल जाएगा अगर हम इससे आगे बढ़ें तो आपको walking closet देखने को मिल जाएगी और side में आपको attached toilet भी देखने को मिल जाता है और दोस्तों इस room का overall view लेने के बाद अभी हम आपको लेकर चलते हैं इस room की front की balcony की तरफ आपको इस balcony में अच्छा space देखने को मिल जाता है अब हम चलते हैं हमारे house के last bedroom की तरफ आप इसको देख सकते हैं और दोस्तों ये bedroom भी आपको first floor की तरह है सेम उपर देखने को मिल जाता है ventilation के लिए OTS और attach आपको toilet देखने को मिल जाता है और इसमें आपको अच्छी wardrobe भी देखने को मिल जाएंगी क待って हुआ का कि आपको है अपे आपके तरह को आपके पेला के नियुकर खाया जाएंद तरह को प्राइब को अब आपके तो आपके नियुकर और दीजिए अगाने तरह करेंगे में आगे बढ़ते हुए अभी हम चलेंगे हमारे हाउस के टेरेस एरिया की तरफ आप देख सकते हैं उपर आपको एक मुम्टी देखने को मिल जाएगी और यहां पर भी आप अपने हिसाब से इस जगय को यूटलाइज कर सकते हैं यहां पर आप अपने हिसाब से जो भी चाहें यहां आप एड़ कर सकते हैं तो अभी आप फ्रंट में देख सकते हैं हमने यहां के स्पेस को देखते हुए यहां पर सिटिंग एरिया का अरेंजमेंट किया है और दोस्तों अगर हम इससे आगे देखें तो आपको सामने हमारे हाउस की मुम्टी देखने को मिल जाएगी और मुम्टी के जो डोर रहेंगे वो आपको क्रोस देखने को मिल जाएगे अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो आपको बैक साइड में एक अच्छा सिटिंग स्पेस देखने को मिल जाएगा और यहां पर आपको एक अच्छा ग्रीन एरिया भी देखने को मिल जाए तो इसी के साथ अभी हम हमारी वीडियो को समाप करेंगे और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए क्योंकि अच्छे कॉंटेंट आपको यहीं मिलेंगे नमस्कार झां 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 झांग कि अीजब नहां है